मुंबई अंडर वर्ल्ड में एक से बढ़कर एक डाउन पैदा हुए और पुलीस या दुश्मन की गोली का शिकार होकर इस दुनिया से चले गए लेकिन आज हम जिस अंडर वर्ल्ड डाउन के बाद कर रहे हैं उसके तुलना जैंप्स बॉंड से की जाती है क्योंकि डेरिंग के साथ साथ कद काठी और बॉडी बिल्डिंग में वो सबसे आगे था पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा था और उसका फ्यूचर काफी ब्रिलियंट था लेकिन इसे संगत का असर कहें या फिर इसकी डेस्टनी वो अपराध के रास्ते पर चल पड़ा और एक वक्त ऐसा आया जब अंडर वर्ल्ड के बड़े बड़े डाउन को उससे खत्रा मैसूस होने लगा जी हाँ हम बात कर रहे हैं उस समय के अंडर वर्ल्ड डाउन करीम लाला और दाउद इपराहिम की यही वज़े थी कि ये दोनों चाहते थे कि वो रास्ते से हट जाए मुंबई पुलिस के लिए भी वो सिरदर्द बन गया था और बहुत जल्दी पुलिस ने उसका एंकाउंटर भी कर दिया मान्या सुर्वे या मान्या भाई के नाम से फेमस इसे मुंबई का पहला डाउन कह सकते हैं और ये पहला वक्ति था जिसका मुंबई पुलिस ने एंकाउंटर किया आईए जानते हैं मान्या सुर्वे की पूरी कहानी बने रहेगा हमारे साथ वीडियो के एंड तक मुंबई के डॉन की कहानी को समझने के लिए उस समय के हालात को समझना ज़रूरी है जिस दोर में हाजिमस्तान, करीम लाला और वरद राजन, मुदलियार का मुंबई में सिक्का चला करता था लेकिन ये तीनों मुंबई को तीन हिस्सों में बाट कर बड़े शांते पूर्ण तरीके से अपने अपने एरिया में काम ट्या करते थे इन में से सबसे पहले डौन शब्द का इस्तिमाल करीम लाला के लिए क्या गया उसे करीम लाला के साथ शेर खान के नाम से भी जाना जाता था लेकिन करीम लाला अफगानिस्तान के एक अमीर परिवार करहने वाला था जो पाकिस्तान के पेशावर के रास्ते मुंबई आया और यहां आकर उसने अपना धंदा जमाया वो बेसिकली डाइमंड, सोने और दूसरे सामारों की स्मगलिंग क्या करता था लेकिन आगे चल कर असी के तशक में दाओ दिबराहिम के बड़े भाई साबिर कासकर ने भी भाई गिरी और गुंडागर्दी के क्षेतर में आगे बढ़ना शुरू किया देखते ही देखते वो पठान गैंग की आँखों में खटकने लगा एक बार दाओ दिबराहिम को पकड़ कर करीम लाला के सामने लाया गया और उसकी काफी पिटाई भी की गई चैनल पर आये नए साथियों से हम क्याना चाहते हैं कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजी पठान गैंग और साबिर कासकर के बीच में वर्चस्व की लड़ाई के लिए जखड़े होने लगे गैंग बार होने लगी अब तक मुंबई अंडर वर्ल्ड में स्थापित तीनों अपराद ही बड़े शांतिपूर्ण तरीके से अपराद को अंजाम दिया करते थे वो स्मंगलिंग अवैद शराब जुआ सक्टा जैसे काम किया करते थे पर खून खराबे से परहेज किया करते थे जबकि अंडर वर्ल्ड की नई पीड़ी अपना वर्चस्व बढ़ाने के लिए ही खून खराबा किया करती थी आगे चलकर पठान गैंग और खासकर गैंग की बीच हाजिमस्तान ने इस बात का समझोता करा दिया कि अब ये आपस में एक दूसरे के साथ खून खराबा नहीं करेंगे और शांती पून तरीके से काम करेंगे उस समय तो दोनों ने हाँ कह दी लेकिन पठान गैंग के दिमाग में साबिर खासकर काटे की तरह चुप रहा था इस समय मुंबई के अंडर वर्ल्ड में एक और वेक्ति का नाम उभर कर सामने आया वो था मनोहर और जुन सुर्वे जिसके दोस्त उसे मान्या सुर्वे के नाम से बुकारती थी मान्या सुर्वे का जर्म महाराष्ट के रतनागिरे में हुआ और अपनी शिर्वाती पढ़ाई लिखाई की बाद ये मुंबई अपने बड़े पिता की घर आ गया ताकि आगे की पढ़ाई लिखाई कर सके इसने मुंबई की कीर्थी कॉलेज में बी ए में एड्मिशन लिया और आगे चलकर अपना ग्रैजुएशन 76% नंबर के साथ पुरा के मान्या का साउतेला भाई अपराद की दुनिया में अपना दखल रखता था धीरे धीरे मान्या सुर्वे भी इस रास्ते पर चल पड़ा आगे चलकर उसने अपना गैंग बनाया फिर छोटे मूटे काम करने लगा एक बार लडाई के दौरान एक व्यक्ति की जान चली गए इसके बाद मनोहर उसके भाई और उसके दोस्त को पुलीस ने अरेस्ट किया इन तीनों को कोट से उम्रकैद की सजा हुई इन तीनों को पुणे की यरबडा जेल में रखा गया लेकिन इस जेल में दूसरे और अपराद्यों के साथ इनके जगड़े हुआ करते थी और वो भाग कर मुंबई आ जाता है यहां आने के बाद पहले तो वो दाओ दिप्राहिम और पठान गैंग में एंट्री मानने की कोशिश करता है मगर जब उसे इस गैंग में कोई चांस नहीं मिलता तो वो अपना ही एक ग्रुप बनाता है चोटी मूटी वारदात करता है बैंक लूटता है खजाने को लूटता है और जो भी उसके रास्ते में आता है उसे वो ठिकाने लगाते जाता है आगे चलकर मुंबई अंडर वर्ल्ड में उसका नाम चलने लगा पठान गए भले ही हाजी मस्तान की बात में आकर खासकर गैंग से समझोता कर चुका था लेकिन अब उसे एक ऐसे मोहरे की तलाश थी जिसके जरिये वो कासकर गैंग को सबक सिखा सके पठान गैंग मान्या सुर्वे से मुलाखात करता है और उसे साविर कासकर की हत्या करने के लिए कहता है मान्या सुर्वे को भी अंडर वर्ल्ड में अपना नाम कवाने का मौका मिल जाता है इसके बाद साविर कासकर की रेकी की जाती है और ये जानकारी निकल कर सामने आती है कि वो अकसर रात के वक्त सिध्धि विनायक मंदर के पास स्थित पैट्रूल पंप पर पैट्रूल भराया करता है सारी चीजे कम्प्लीट होने के बाद मान्या सुर्वे ने साविर कासकर के लिए सिध्धी विनायक के नजदीक स्थित पैट्रोल पंप पर फिल्डिंग जमाली और उसके आने का इंतिजार करने लगे जैसे ही साविर कासकर अपने रूटीन में उस पैट्रोल पंप पर आया पहले से मौझूद मान्या सुर्वे और उसके लोगों ने उस पर फायर खोल दिया और उसकी मौके पर ही मौत हो गए अगले दिन अखबारों में साविर कासकर की मौत की खबर बड़े बड़े अक्षिरों में छपी हर कोई हैरान था कि आखिर ऐसा काउन है जिसने दाओ दिबराहिम पर हाथ डालने की हिमाकत की पठान गैंग पर पहला श्रक जाता लेकिन समझोता हो चुका था आगे चलकर दाओ दिबराहिम को ये पता चल गया कि ये काम एक नए लड़के का है चिसका नाम मान्या सुर्वे है अब दाओ दिबराहिम मान्या सुर्वे के पीछे पढ़ गया इन दोनों के बीच दुश्मने की शिरुवात हो गए इस घतना के बाद मान्या सुर्वे का कद अंडर वर्ल्ड में काफी बढ़ गया। उसने अपने गैंग के साथ काफी तेजी से अलग-अलग बारदातों को अनजाम देना शुरू किया। जिस तेजी से वो अंडर वर्ल्ड में काम कर रहा था और अपराद के रास्ते पर दावड रहा था। उसके रफ्तार को देखकर अंडर वर्ल्ड में स्थापित इन दोनों गैंग को भी डर लगने लगा। दावड इब्राहिम और पठान गैंग से भी वो आगे निकलने के कोशिश कर रहा था। इतना ही नहीं उसने कई पुलिस वालों पर भी राम ला किया। मान्या सुर्वे काफी खतरनाक था। मुंबई पुलिस पहले ही दावड और पठान गैंग के बीच होने वाली गैंग बार से परिशान थी। तीसरी समच्या के तौर पर मान्या सुर्वे सामने आया। उस समय मुंबई पुलिस क्राइम रांच के अफसर इसाग बागवान के नित्रित्व में मान्यासुर्वे को न्यूट्रॉलाइज करने के लिए एक टीम कगठन किया गया इसके बाद मान्या सुर्वे की तलाश की जाने लगी, उसने कुछ दिनों के लिए मुंबई जोड़ दिया, मगर फिर वापस मुंबई में आकर एक्टिव हो गया, वो हमेशे अपने ठिकाने बदलता रहता था, सबसे बड़ी बात ये थी कि वो इतना खतरनाक था कि किसी पर जरा सा भी शक्पोने पर सामने वाले की जान लेने से नहीं जूनता था, इधर पुलिस एक एक करके मान्या सुर्वे के साथियों को पकड़ दी जा रही थी, दाओ दिबराहिम अपने बड़े भाई की कातिलों को एक एक करके मौत की घाट उतार रहा था, केवल मेन और बार मान्या सुर्वे उसके या पुलिस के हाथ नहीं लग रहा था, पुलिस का सबसे बड़ा सरदर्द पठान गैंग था, जिसे खत्म करने के लिए पुलिस ने इन डाओ दिबराहिम को यूज़ किया, इस बीच पुलिस को मान्या सुर्वे की प्रोग्राम का पता चल वो 11 जनवरी 1982 को दोबहर देढ़ बजे वड़ाला के अंबेटकर जक्षन के पास आने लगा, दरसल वहाँ एक ब्यूटी पालर था और उस ब्यूटी पालर में उसकी गर्फरेंड काम करती थी, वो टैक्सी से अपने गर्फरेंड कुलेने के लिए आने वाला था, पुलिस उसने अंदाजा लगा लिया कि वो पुलिस के बीच फंस गया है, उसने अपने रिवॉल्वर निकाली और फायर करने ही वाला था कि पुलिस की गोलियों ने उसका सीना चलनी कर दिया, इसाक और उसके साथियों ने मान्या सुर्वे पर गोली चलाई थी, एक गोली करदन मे लगी मान्या सुर्वे जमीन पर गिर जाता है और फिर उसे उठा कर पुलिस अपने गाड़ी में लेकर अस्पताल के लिए रवाना हो जाती है मान्या सुर्वे उसके बाद भी जीवित था जिस जगह घटना घटी उससे 10 मिनट की दूरी पर ही हॉस्पिटल मौजूद था लेकिन पुलिस वैन को उस हॉस्पिटल तक पहुचने में आदे घंटे से भी ज्यादा का समय इसली लग गया क्योंकि पुलिस नहीं चाहती थी कि मान्या सुर्वे की जान बद सके इस खबर से दाउद गैंग को बड़ा सुगुन मिला क्योंकि अपने भाई के मरने के एक साल में ही दाउद ने बदला ले लिया रास के बाद ये थी कि मान्या सुर्वे के लोकीशन का इंपुट भी आपका इस वीडियो के बारे में क्या कहना है कॉमेंट्स में जरूबताएं धन्यबाद